एनादा कॉस्चन है सर अडीशनल एकजामत बारे डिटेल वीडियो बना दो वालड़ी वीडियो बने आ होया है इस वीडियो ने नीचे link देदांगा तुसी ओवीडियो देख सकते हो पंजाबी उनिवस्टी पट्याला गुर्णानक देवी उनिवस्टी थे पंजाब उनिवस्टी थे हां नहीं बढ़िया ओवी जल्दी ही बन जाएगा जिमें सर मैं B.S.C. नॉन मैडिकल विद कंप्यूटर किती है नॉन मैं B.S.C. नॉन मैडिकल कंप्यूटर किती है ते मैथ तुसी पढ़िया होएगा मैथ और लेंगविज ले ले लिए है ना ते अडिशनल पेपर कोदों देना होएगा कोदों ए सब पुछ रहे हो कोदों देना पढ़ेगा बीएड तो पहला ते बीएड दे नाल बीएड तो बाद वा यार क्या बात है वेरी गुड शावाश बीएड से पहले ये रहा बीएड ये नोंने कॉश्चन पूछा है बीएड से पहले बीएड से ड़रान बीएड के बाद उत्तर है कभी भी दे सकते हो अगर बीएड का स सकते हूँ इसका नुकसान है कि आप गौर्मेंट जॉब आ जाती है पी एस टेट आ जाता है आप तब तक अलीजिबल हो रहे हो एक साल आपका लग जाएगा अगर पहले ही कर ले तो बहुत से आनफ है अब आप अगर अगे क्या है एडिशनल पेपर कदे कॉलेज करवाएग बिएड वाला ही या कोई होर अतेफीस ये सारे उत्तर उस वीडियो में दिये गए हैं आपने यूनिवस्टी नहीं बताई यूनिवस्टी भी आपको बतानी चाहिए थी तो ये रहे गया आपका के अगर आप बिएड में हैं आपका लेंग्विज है फॉर एक्जामपल इ साथ-8 मीने लगेंगे एक साल नहीं तो ये दे सकते हो साथ में इसकी फीज कितनी है कब जाती है आंलाइन है ऑफ लाइन है ये यूनिवस्टी तो यूनिवस्टी वेरी करता है दोनों वीडियो नीचे होंगे आप लिंक दे देता हूं वहां से आप स्टड़ी कर लीजिए ओके नेक्स्ट है सर मैंने BSC MSC Fashion Designing में की हुई है त्री यर इंग्लिश पंजाबी और पंजाबी कबल सरी इंग्लिश ये टीन सब्जेक्ट किये हैं सर प्लीज मुझे बताईए कि मैं बेर्ड में कौन सा मैं नीचे लिक देता हूं Fashion Designing की बात किया वैसे चोटी सी बड़ी बात नहीं है आपको Fashion Designing में MSC BSC भी किया है ना आपको Fine Art ही मिलेगा Fashion Designing Fine Art ही मिलेगा Fine Art के साथ आपने एक जो सब्जेक्ट पड़ा हुआ है यहां पर आपने अब यह Computer कितने साल पड़ा है यह नहीं यहां लिखा तीन साल है मैंने तीन यर English पंजाबी और Computer यह तीन सब्जेक्ट किये हुए हैं इम बात समझ में नहीं आई कि आपने यह भी किया है और यह भी पड़ा हुआ है अगर Computer तीन साल पड़ा हुआ है तो अगर पड़ा है तो आप Fine Art और MSC क्यों की की हुई है Fine Art और English ले लिजिए यह बैट नहीं पड़े हुए तो फिर इनको आपको additional paper देना पड़ेगा वो BA का साथ में BAD के भी दे सकते हो उसके बाद भी दे सकते हो साथ में देदू के तो टाइम बच जाएगा अगर आप fashion और Fine Art और Computer इसका combination नहीं है मेरे ख्याल में एक पर चेक कर लेते हैं Fine Art के साथ हमारे पा science, home science, physical subject with other subject combination available in the college. Graduate with fine arts, music, computer, home science, physical education, mathematics, statistics, quantitative, shall opt any of these subject with other subject combination available in the college. किसके साथ है? यह Fine Art आपके है जो Fashion Designing है, Fashion Technology है, यह वीडियो भी है, नीचे लिंक भी होगा, सेमी बात है, देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी. यहां पर Pedagogy of Social Studies, Art graduate may opt any of two pedagogical subject each from the following and Pedagogy of नमर एक Social Study, Economics, History, Geography, Political Science, Sociology, Public Ed, Fine Arts आपका आगया हना? Fine Arts के साथ दूसरा है आपका Pedagogy Language है, naturally यह बन रहा है, Provided in Candidate Graduation and Post Graduation Level. तो यह आपका बन रहा है, Fine Arts और English, Fine Arts और Punjabi, अगर Hindi पड़ी है, तो एक साल आपका यह बनेगा, आपका और कोई नहीं बन रहा है, यही दिखाई दे रहा है, वापिस चलते हैं, यहां पर आगई, यह आगई, computer. ओके, तो वो आपको additional देना ही पड़ेगा, यह आपने नहीं बताया कि आपने elective English पड़ी है जा नहीं, elective Punjabi पड़ी है जा नहीं, मेरे खहल में नहीं होगी, Fine Arts और English combination बारे दस दो, प्लीज, हो नहीं दस के आया है, यही गल रिपीट होनी है, Fine Arts और English ले सकने है, Fine Arts और English ज पंजाब युनिवर्स्टी प्राइवेट जॉब लई, SST, Fine Arts दे सकते हैं, thanks, देखो Fine Arts देनाल, SST किते भी नहीं है, यह नहीं देखके आया, Fine Arts देनाल, नहीं है, SST इना चोई, इक चूज करना है, और, यह देखो, Pedagogy of Social Study और Fine Arts, इसका मतलब यह है कि Social Science और Fine Arts का exam एक दे ह होता है, that is why यह clash कर रहे है, यह नहीं मिलेगा, लेकिन आगे भी हम आपकी तसलिक के लिए देख लेते हैं, इसको रब करके, मैं डर दी, रब रब कर दी, यह रहा, Teaching of Fine Arts shall be offered to candidate who has taken up Fine Arts, Performing Arts, Fashion Designing, Fashion Technology and BA Diploma, यह बात हो चुकी है, दूसरा है कि Pedagogy of Social Science, यह भी हो चुका है, आ अब यह आगया, Teaching of Fine Arts, हाना, इसके साथ, यह major subject बन रहा है, art बन रहा है, इसके इलावा कहीं भी Fine Arts नहीं आ रहा, और यहां भी Fine Arts के साथ Language है, ना के Fine Arts and SST, सो यह conclusion मेरे खहल में निकाल लिया जाए, कि आपको SST साथ में नहीं मिलेगी, फिर भी doubt है, मैं authority से confirm कर लूँगा, सब यह पंजाब युनिवेस्टी पटे आला तो English, Literature, Psychology, यह वली बात पहले पूरी कर ले, complete किती है, History, Political Science, Fine Arts, सो मेरे ख्याल विच्च तो अनू History बहुत अच्छा subject, SST प्रेफर करना चाहिदा है, SST दे नाल तो अनू Language ले लेने चाहिदी है, SST दे नाल माल लो तुसी English लेली है, जहां पंजाबी लेली है, बीएड करन तो बाद, बीएड करके तुसी उस तो बाद, एंड विच्च तुसी Fine Arts दा additional subject दे सकते हो, उसनों एक साल तो ज्यादा, थोड़ा ज्यादा पीरड लगेगा, ओके, Sir, BA from Punjabi University Patiala with English Literature, Psychology and Political Science, एक प्रॉब्लम है तो अडे, English नों नहीं चड़ना, English minor subject है, ओके, Major दे बराबर है, TGT ली eligible हो, Government job ले, कोई additional नहीं देना पहेगा, इनों नहीं चड़ना, दूसरा, तुसी Psychology दे Political Science किती है, SST ही मिलेगा, लेकिन पंजाब गॉब्लमेंट को सब तो Social Sciences ने, ओदे विच हिस्ट्री, Economics, Political Science, Geography, Public Aid, Sociology, ते Environmental Study ह Psychology विच शामल नहीं है, दो Social Science चाहिए एक दूसी किती है, दूसरी दा additional paper तो आनो, for example, History दा देना पहेगा, जहां sociology, History, History प्रेपर करना ये बेटर है, सो ये हर हालाच चे ज़रूरी होईगा, तो आडेलेई जे तुसी government job ले, eligible का बढ़ना चौन दे हो, Sir, please be at least subject combination suggest कर देता, Sir, MA History, Graduate in Religious Elective Punjab भी है, History सी, MA History है, ये हो गया, Graduation विच Religion, Elective Punjab भी ते History, और religion नो, एकटफे करके तो अड़ा बन गया, SST, लेकिन religion साथ government सब्जेक्ट विच नहीं है, History है, और religion दे additional ली जे पंजाब भी बढ़ना चान दे हो, तो आड़ा पुलिटिकल साइंस दा जो स्कूल सब्जेक्ट है, जोग्रफी, एकनॉमिक्स भी कर सकते हो, इस दा additional paper देना पहेगा, पंजाबी नो माइनर सब्जेक्ट नहीं सज़ना, सो तो आड़ा combination best बन रहा है, SST, पंजाबी, पंजाबी TGT लेही तुसी eligible हो, MA पंजाबी कर लोगे, तब PGT लेही eligible बान जोगे, यहीं combination नहीं सज़ना, MA history था फाइदा बाद विच लेना है तो तुसी कर सकते हो, कि BA करन तो बाद, teaching of history, pedagogy of history ले सकते हो, सर मैं BA विच history, political science, इलेक्टे पंजाबी, विल्कुल easy combination, best combination, सारे सब्जाबी, सारे कॉल जाबिच अविच अवेलेबल है, और पंजाबी, एन उनी चड़ना तुसी, कोई भी तो अनो additional paper नहीं देना पाएगा, सर मैं graduation पंजाब उनिवेस्टी, विच्चो sociology, functioning की public act कीता है, देखो तोड़ा बीच ता सर गया, sociology पंजाब गौर्मेंट को सथ subject विच है, public act भी है, लेकिन हीक condition की है, के दो social sciences है न, ये मिलके तोड़ा SST बन गया, लेकिन पंजा सर्थ जिडियां पंजाब गौर्मेंट ने social sciences रखिया हन, उना देखो एक condition की है, के दो social sciences होन तुसी पढ़िया हन, पर ये दो देखो एक जेड़ा है subject, वो school subject होवे, school subject केड़े ने चार, history, political science, economics, geography, तुसी हो नहीं पढ़े, it means बानो additional paper एक देना पाएगा, वो केड़ा हो पॉलिटिकल साइंस ना लाई हो, क्योंकि history ना तुसी केंदरिय विद्याले, विच भी इससे दे नाल eligible हो जाओगे, political science करोगे तो eligible, केंदरिय विद्याले, नवोध्या विद्याले, cbsch नहीं होगे, so ये ताड़ा बन गया, sst और दूसरा तुसी पढ़ी होई है, psychology honor भी ह अहुन functional English ये पता नहीं की है, कि जे ताँ ये elective English दे बरबर है तो अनो English ही लेनी चाहिए दी है, English ही प्रेफर करो, जे नहीं है तो ये elective English दे ता अनो करना पाएगा, minor दे बाद भी, functional English दा, please tell me my subject combination, B.H. elective English sociology, physical education है, रजे तुसी sociology है, physical education है, इस तो इलावा कुछ किता है P.U. चंडिगड, M. में, M. में भी complete कर ली है, sociology दी, M. में ये complete कर ली है, which is best combination, best combination, तुसी एक ता बेस्ट तो अड़ा ये बंदा है, कि minor ही नहीं छड़ना, हर हाले चेही लेना है, कारण है कि TGT ली तुसी direct eligible हो, additional subject कोई नहीं देना पाएगा, एथिक आटा लगा देता, that is why English secondary subject है, primary केड़ा ले सकते हो, major subject, physical education, second हो गया, minor दो अड़ा ही, एदेले एक क्यों सुझेस्ट कर रहे है, TGT ली eligible हो, पर तुसी honor ओदे विच कीती हुई है, honor पंजाब यूनिवस्टी, पंजाबी यूनिवस्टी, पट्याला, सारी, पंजाब यूनिवस्टी, चंडिग area, तफेर तुसी, मैं ता इस सुझेस्ट करांगा, के जे ता नेड़े मिल दी है, दूसरा तुसी, पहला ता दस्या है, फीजिकल साइंस, फीजिकल एजुकेशन मेजर ते एंग्लिश माइनर, वो दूसरा सुझेस्ट करता है, सुझालोजी मेजर ते एलेक्टिव इंग्ल सुझेस्ट कर्णाट पूसरे, शाल षुकेंजिकल सोसरा पामटार तुसरा, एसस त्रय को में फियोगा, क्योसरा पेक्रणाट करता है, फीजिकल एजुकेशन मा इनर यहां रहेगा, फीजिकल एजुकेशन माइनर न वहां princess nieuwe तो इंग्लिश्ट करता में पेजिकल एज उन नूप बढ़नों बाद विच जानाल नाल भीयर दे अडिशनल पेपर देना पाएगा जो हिस्टी दा ही देना है ज्टे टुसे केंद्री विद्याली नदवद्याविद्याली सीबीसी विच सारे विच अलिजिबल हो जाओगे सब्सक्राइब करना है कि मैं केड़ा अडिशनल दे पाँआगा दूसरा सेलेक्शन टेस्ट ली सोचो कि के ज्यादा तुसी नॉलजीएबल हो सर बीसी ऑiliar मैठ करी है सानु इंग्लिश से अंगलिश टू समिस्टर है हां ऐसे धस नाय बल्गुल रिते इक कंप्यूटर आई टी वान समिस्टर है सी लेंग्विज तहें सी प्लस प्लस समिस्टर है बाक्त्र है मैथ रले टेल सभ्यक्ट है सो बी यसी AM er हैना दाडीड जदा ओनर मैत हा ग्या तो मेजर तो डलाई की रहना और हो कुछ नी मेज़र सबयक्त अडल मैत ही रहेगा और कुछ नी हां हुन कि तु где क्योंकि systems by you doing 魚 है यह तो नो language डूझी लेने पर इंग्रिण्ग दी लेंदे हो यह नग जिम्यवारी नहीं लेंदी, दूसरी पर फिर अटेंट कर सकते हो, देना ही पैना है, दे ही सकते हो, देना ही चाहिदा है, सर मैं History Political Science, Elective English, Honor, तो बहुत अच्छा था डाई, History Political, SST, कुछ भी guidance दी जुरूरत नहीं है, SST, Major, English, Minor, कोई नहीं, गौर्मन्ट जॉब ले लेजिबल, कोई additional subject नहीं देना पढ़ना, best है, सर मैं Graduation में Philosophy, Sociology, Elective English पढ़ी है, बिलकुल ठीक है, Philosophy, Sociology देना हो तो नो, SST मिल गया, पर seven जो पढ़ियां हन, seven social sciences है ना, जे डियां पंजाब गौर्मने रखियां है, SST teacher ली, उना दे विची एक condition है, कि दो social sciences जो पढ़ियां, एक school subject हो वे, so तो अडा school subject नहीं है, that is why तानो, SST लेके भी additional subject देना पहेगा, जो की history ही होना चाहिदा है, तुसी CBSC वेच केंदरी विद्याले ना वद्याले वेच eligible हो जाओगे, यह हो गया तो अडा major और minor तो अडा English ही रहेगा, जो की equal है, major दे ही, क्योंकि elective पढ़ी होई है, यह होनर शाहिद किती होई है तुसी है ना, लिखिया सी, नहीं, चलो elective पढ़ी होई है, तो जे, तुसी M में English कर लेंदे हो, PGT ली भी eligible हो जाओगे, otherwise तुसी TGT ली eligible हो, best तो अडा यही बन्दा है, नेक्स्ट है, सड़ा, सर मैंने GNDU, elective Punjabी history, political science, हाँ राजीब बहुत अच्छा है, very good है, social science, SST तो अडा major बन गया, TGT ली eligible हो, additional कोई नहीं देना पहना, इत्थे मैं कांटा लगा रहा है, गॉर्मेंट जाब ली डिरेक्ट eligible बन रहे हो, नाल माइनर पंजाबी ही लेना है, TGT ली eligible बन रहे हो, additional नहीं देना पहर रहा है, मैं कांटा लगा देता है, और गॉर्मेंट जाब ली eligible बन रहे हो, तो आडा बेस्ट कॉंबिनेशन है, SST पंजाबी, मेरे इंटर्स चुब बहतर माक सा आयने, मैं गॉर्मेंट कॉलेज विच एसी कुटा, विच सीट मिल जूगी, सब्जेक्ट कॉंबिनेशन, रजे केडा गॉर्मेंट कॉलेज जी अंडी जलंदर ही है, हाँ संभावना है मिलनदी वैसे, संभावना है मिलनदी, पिछली वार एनने ते बिल गई सी, एस वार पर केंडिडेट जाद आना है, हाँ एज ते यह तो ड़ा, येस, सर मैंनों अल्मोस्ट हर वीडियो नीचे कॉमेंट करके देख्या है, एक महिन्य तो सर जी मैं पबलिक एड, पुलिक एड, पुलिक एड, पुलिक एड, पुलिक एड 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 पुलिक है इसस्ट तो अड़ा एलिजिबल है बिलकुल जॉब ले टीजीटी ली लिजिबल हो गौर्मेंट जॉब ले बिलकुल तो अड़ा बन रहा है ए निच अड़ना दूसरा तो अड़ा एंग्लिश ले रहे हैं ले लो बिलकुल ठीक है इस दा अडीशनल पेपर देना पाएग होगे जह में कर लेंदे हो ता फिर तुसी पी जी टी ली इंग्लिश ली इलिजिबल बन जाओगे यह देना ही पाएगा वाकि सब ठीक है सब 24 फिल करनी है वहां 24 मैट्रेस में तो सीट है है नहीं कॉलज की नहीं सीट में पहले आप कॉलज देखोगे अपने मन पसंद का और वहां से सीट मेंट्रेस से पता चल जाएगा कि आपके मेजर और माइनर दोनों available हैं अगर दोनों available हैं उस वॉस को चूज कीजिए तो और फिल कीजिए दूसरा है जब आप आप कॉलज वैसे डिरेक्ट च्वायस फिलिंग में जाते हो तो माइनर और मेजर वहां भी ड सब्जेक्ट कॉंबिनेशन का दस्दू